नमसकार दोस्ते रीजनली इंडिन क्रिकेटर केल राहुल और सुनिल शेटी की बेटी आथिया शेटी की शादी वही थी ये बाद आप सब को मालूमें दोस्तों अब इनकी शादी के बार में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे हमार लिए कोई इंपोर्टन्स की बात नहीं कि इतने wedding gift मिला इसके बार में काफी चर्चा हो रही है तो हम यह देखेंगे दोस्तों यह जो wedding gift इन्हें मिल रहा है क्या यह taxable है under income tax act 1961 यह सवाल काफी लोगों के मन में आया होगा क्योंगी जिस हिसाब से reports सामने आ रहा है list बहुत लंबी है जैसे कि इन्हें 50 करोड का घर मिला है सलमान खाने 1.64 क्रोड वर्थ ओडी कार गिफ्ट दिया है सुनिल शेटी का दोस्त जाकी श्रोफ ने 30 लाक रुपीज का वाच दिया है आरजुन कपूर ने 1.15 क्रोड वर्थ डायमेंड ब्रेसलेट गिफ्ट दिया है विराट कोली बीन ड्रु कार दिया है 2.17 क्रोड व नहीं section 56 of the income tax act में taxation of wedding gift received के बारे में लिखा हुआ है देखे एनी gift received by newlywed couples और individuals on the occasion of their marriage is exempt from taxation तो basically wedding gift exempted है under section 56 of the income tax act मतलब शाधी के टाइम पर couples को जो gift मिल दा है या फिरिक individual को जो gift मिल दा है they are exempted from tax section under section 56 of the income tax act 1961 पर देखे दोस्तों section 56 of the income tax act में ये भी लिखा हुआ है कोण कोण से properties exactly exempted है tax session से ऐसा नहीं कि शादी के टेप पर आप कुछ भी दे दो उसके उपर tax नहीं लेगेगा number one land and building जिसे आप immovable properties बोल सकते हैं फिर देखे jewelry jewelry में देखे ऐसे ornaments आएंगे जो gold से silver से या platinum से बना हुआ है और उसके साथ अगर कोई precious stone या फिर कोई semi precious stone attached है उसे भी कोई फरक नहीं पढ़ता shares and securities भी involved है दोस्तों basically जो divanches होता है bonds होता है अगर ये भी gift करते है न ये भी exempted है taxation से bullion bullion मतलब देखे gold and silver in its purest form pure gold या pure silver भी आप gift कर सकते है कोई costly drawings आप gift कर सकते archaeological collection paintings sculpture any work of art मतलब देखा जाएगा तो इसमे majority of the properties included है पैसे आप पैसे भी receive कर सकते है पैसे के उपर भी अगर वो पैसे as a wedding gift आपको मिल रहा है नव शादी के टैम पर आपको जो gift मिल रहा है उसके उपर tax नहीं लगेगा यह तो हमने देख लिया अब हम देखेंगे शादी को छोड़ के जो gift मिल रहा है उसके उपर क्या tax लगता है इसके बारे में भी इथर बताया हुआ दोस्त any gift received with value up to Rs.50,000 in one year is not taxable मतलब एक साल में 50,000 worth gift आप receive कर सकते हो उसके उपर tax नहीं लगेगा आप इसमें भी कुछ condition से दोस्तों अगर आप आपका कोई relative से gift receive कर रहा है उसका कोई limit नहीं है यह 50,000 बारा जो limit है न यह relatives को छोड़ के अगर आप दोस्तों से receive कर रहे हो और किस से receive कर रहे हो उसके बार में कहा हुआ है उसका limit है 50,000 एक साल का पर आप relative से without any limit gift receive कर सकते है अगर relatives आपको देने के लिए तयार है तो उसके उपर कोई tax नहीं लगेगा मैंने आपको बोला आप रिष्टेधारों से कितने भी amount का gift receive कर सकते हैं कोई tax नहीं लगेगा पर देखिए in context act 1961 relatives को भी define किया हुआ है कौन कोन आते हैं relatives में number one spouse of the individual मतलब wife या husband ठीक है brother और sister of the individual भाई बहन फिर brother और sister of the spouse of the individual आपकी जो partner है husband हो या wife हो उनके जो भाई बहन ह फिर brother और sister of either of the parents of the individual मतलब आपके parents के जो भाई बहन है वो भी आएंगे any linear ascendant और descendant of the individual आपका जो बेटा है बेटी है father है mother है साथ साथ में आपका partner का भी father mother फिर देखी spouse of the person refer to in clauses two to six मतलब देखी जितने मैंने आपको two to four में बोला इन सबके जो partners है wife या husband है वो भी included है in case of a hindu undivided family any member thereof एक hindu undivided family का कोई भी member relatives में आएगा ठीके तो ये सारे relatives में count होते है finally relatives को छोड़के और कोई अगर आपको gift दे रहा है क्या उसके उपर tax लगेगा जैसे कि मैंने आपको पहले बोला अगर gift का monetary value 50,000 से उपर है एक साल में तो tax लगेगा जैसे कि अगर आपका एक दोस्त ने आपको 35,000 वर्थ एक gift दिया कोई tax नहीं देना है पर आपको फिर से gift मिल रहा है 20,000 का 25,000 का तो total monetary value जो है 50,000 से उपर हो जाएगा तब आपको tax देना हो और एक point अगर आपको कोई property gift दे रहा है उसके उपर कैसे tax लगेगा देखे जब वो property आपके उपर register होगा तो stamp duty दो देना होगा ना तो वो stamp duty का जो value है वो अगर 50,000 से उपर है तो stamp duty value के उपर tax लगेगा तो gift के उपर जो tax session rules है I hope आपको समझ में आ गया साथ-साथ में हम ये भी discuss करेंगे दोस्तों हमारे देश में कौन-कौन से major 9 income से जिसके उपर आपक को tax नहीं देना है वैसे देखा जाएगा तो बहुत सारे income sources है major 9 के बार में हम discuss करेंगे number one agricultural income देखें अब सबको पता है इंडिया जो है primarily एक agrarian economy है तो agricultural sector को boost देने के लिए agricultural income को exam किया हुआ है ठीक है second is receive from Hindu undivided family देखें Hindu undivided family के जितने property है दोस्तों या फिर उस family से बिलो individual को कोई income मिल रहा है तो यह भी exempted है तीसरा shares from a partnership fame देखें कोई भी partnership fame का shares आपके पास है उसके उपर भी आपको tax नहीं देना है कहने का मतलब यह है दोस्तों मान लीजे आप एक partnership fame का shareholder हो तो वो fame का जो total income होगा उसका एक share आपको मिल जाएगा न वो share के ओपर आपको tax नही investment करके रखा है equity में mutual funds में etc तो अगर आपका investment एक साल से ज्यादा का investment है जो returns आपको मिलेगा न उसके उपर भी आपको tax नहीं देना है फिर देखें अगर आप कोई foreign services प्रवेट कर रहे है मतलब देश के बाहर आप services प्रवेट कर रहे हो उसके लिए आपको पैसे मिल रहा है उसके उपर भी आपको tax नहीं देना है अगला है income from gratuity gratuity का मतलब क्या होता है दोस्तों gratuity basically gratitude का part है मान लीजे आप एक company में 30 साल के लिए service किया 30 साल के बाद आपका retirement का time आ गया तो retirement के time पर आपको आपके meritorious service के लिए company एक lump sum amount पे करेंगे उसे gratuity बोलते है आप ये gratuity calculate करने का एक formula है basically आपने कितने साल service किया आपका retirement के time पर basic pay क्या है dearness allowance क्या है वो सब के उपर gratuity calculate होता है तो जो gratuity amount आपको मिलेगा ना उसके उपर भी tax नहीं लगेगा अगला है scholarships और awards ये तो आप समझ गेंगे दोस्तों अगर आपको कई से scholarship मिल रहा है grant मिल रहा है कोई award मिल रहा है उसके उपर tax नहीं लगेगा फिर amount received under voluntary retirement voluntary retirement मतलब क्या होता है दोस्तों देखिए अपने vrs के बारे में सुना होगा ना voluntary retirement scheme मान लीजिए आप एक company में काम कर रहे हो और आपका service बचा हुआ है बेसिकलिए आपका retirement age आ रहा है तीन साल के बाद और आप ये आपको जो interest मिलता है दोस्तों अगर वो interest साल में 10,000 से कम है तो उसके उपर भी tax नहीं लगेगा ध्यान दीजिएगा मैं कोई fixer deposit की बात नहीं कर रहा हूँ या फिर कोई investment scheme की बात नहीं कर रहा हूँ जो savings bank account है आपका जहापे आपकी salary वगर आता है उसके उपर भी आपको 100% वगर आपको interest दे देते हैं तो वो interest amount साल में 10,000 से कम है तो उसके उपर tax नहीं लगेगा तो दोस्तों that's it देखिए ये जो 9 major income sources के बारे में मैंने जो बताया आपको इसके अंदर भी अलग-अलग criteria है मतलब ये नहीं है कि आपका source of income tax exemption category में आता है तो आपको 100% tax exemption मिल ज ज्यादा है तो आपके उपर tax लग भी सकता है ठीक है और ये 9 income sources को छोड़के और भी अलग-अलग income sources है जो अलग-अलग criteria के साथ tax exempted है मैंने आपको केवल major income sources दो सर tax exempted उसके बार में बताया तो I hope आपको वीडियो informative लगाओगा thank you for watching bye bye have a nice day